आज का हमारा मुख्याति दी है डॉक्टर जाकिर नायक डॉक्टर जाकिर नायक के अनुसार प्रभु एशु मसी ने यहुना का किताब उसको चौदवा अध्याय सोलवा वचन में मौबद नभी के बारे में बहुश्वानी की है आईए अब हम इस वचन को पढ़ते हैं मैं पिता से बिंती करूंगा और वह तुमें एक और सायक देगा कि वह सरवदा तुमारे साथ रहे इस वचन का क्या मतलब है डॉक्टर जाकिर नायक धर जीगिए क्या स्पीत ऑपन अंत्रुचि कर्शने में इस यνुच्टर शॉक्त। नियुच्टर ने तुच्ट विल चन की स्ट्वार PER अगर तुम वचन पड़ा है तो इस बात का सपस्ट है कि यह उना चौदवा अदियाए 16 जो है मौमत नभी के बारे में कुछ भी नहीं कहता है उतना ही नहीं डौक्टर जाकिर नायक और एक वचन बाइबल से कोट करते हैं वो है यहना शोलवा द्याइसातो इस वचन का क्या मतलब है डौक्टर जाकिर नायक येशु ने क्या कहा? येशु के अनुसार सायक को कौन बेजेगा? तो डौक्टर जाकिर नायक के अनुसार यहना सोलवा द्याइसातो वचन का जो सायक वाला बहुश्वानी है वो मौमत नभी के बारे में है प्रभु येशु ने क्या कहा? तो भी मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुमारे लिए अच्छा है क्यूंकि यदी मैं ना जाऊं तो वह सायक तुमारे पास ना आएगा परन्तु यदी मैं जाऊंगा तो उसे तुमारे पास बेजूंगा तो डौक्टर जाकिर नायक के अनुसार प्रभु येशु मसी है जिनोंने मौमत नभी को बेजा सहायक को कौन बेजेगा येशु बेजेगा येशु ने किसको बेजा सहायक को बेजा अल्ला ने मौमत नभी को किस ने बेजा अल्ला ने बेजा अगर सहायक मौमत नभी है जैसे डॉक्टर जाकिरनायक दावा करते है तो डॉक्टर जाकिरनायक के अनुसार येशु कौन हुआ? दनेवाट डॉक्टर जाकिर नायक इस बात पर विश्वास करने कि प्रभु येशु मसी तुमारा परमेश्वर है और मौमद नभी का भी परमेश्वर है आमेन